Good morning students, subject English chapter second. Students, अब तक हमने इस चैप्टर में रीड किया था कि एक बॉय यानी एक लड़का एक छोटे से जंगल से गुजर रहा है जो कि सूखे पेड़ों से भरा हुआ है। जंगल में ही उस लड़के को एक पुराने पेड़ के पास एक बड़ा ब्लैक बोर्ड लटका हुआ मिलता है और वहाँ चौक के टुकड़ों का एक डिब्बा भी होता है। वह बॉय यानी वह लड़का चौक का एक टुकड़ा लेता है और बोर्ड पर ड्रॉ करना शुरू कर देता है। वह लड़का बोर्ड पर जो भी ड्रॉ करता है वह जादू से बोर्ड से निकलकर बाहर आ जाता है। बहुत जल्द वह जगह यानी वह स्थान एक हरा भरा जंगल बन जाता है जो कि खुशी से खेलने वाले जानवरों से भरा हुआ है। अब वह लड़का अपने माता पिता, भाई और बहन को अपने सैंडविच और चिप्स के साथ पिकनिक का आनंद लेते हुए ड्रॉ करता है यानी उनका चित्र बनाता है। फिर वह कागज़ की प्लेट और ज़मीन पर छोड़े गए सॉफ्ट ड्रिंक के खाली डिब्बे भी ड्रॉ करता है। वह ऐसा इसलिए ड्रॉ करता है क्योंकि उनकी पिकनिक पर हमेशा यही होता है। बच्चों, प्रीवियस वीडियो में हमने पिकनिक्स तक रीड किया था, अब हम आगे रीड करेंगे। Now start. But when these bits of litter come to life, something awful happens around every paper plate and every empty tin. The forest turns grey and this greyness starts spreading everywhere, to the grass, to the flowers, to the animals. Bits of litter means कूड़े के ढेर, ऑफल मीन्स भयानक या डरावना, स्प्रेडिंग मीन्स फैलना। मीन्स लेकिन जब ये कूड़े के ढेर जीवन में आते हैं तो कुछ भयानक यानी डरावना होता है। हर कागज़ की प्लेट और हर खाली टिन के आसपास जंगल भूरे रंग में बदल जाता है यानी जंगल धुंधला हो जाता है और यह भूरापन या यह धुंधलापन हर जगह फैलना शुरू हो जाता है, घास पर, फूलों पर और जानवरों पर। The boy realizes that it is because of the litter that the forest has become grey. Realizes means एहसास होना। मीन्स लड़के को एहसास होता है कि कूड़े के कारण ही जंगल ग्रे बन गया है यानी ग्रे हो गया है। So he runs through the forest with the blackboard eraser in his hand to erase it. Means तो वह इसे मिटाने के लिए जंगल को अपने हाथ में ली गई ब्लैकबोर्ड इरेजर के साथ चलाता है।
यानी कूड़े की वजह से जंगल ग्रे हो गया था तो वह बच्चा यानी वह लड़का ब्लैक बोर्ड इरेजर से उस कूड़े को इरेज कर देता है। He is quick and does not leave a single piece of litter. Means वह तेज़ है, यानी वह जल्दी से कूड़े का एक टुकड़ा भी नहीं छोड़ता है। The forest becomes green again. जंगल दोबारा हरा हरा भरा हो जाता है। The animals also look happy. जानवर भी खुश दिखाई देते हैं। The boy and the animals play together for the rest of the day. Together means एक साथ। लड़का और जानवर बाकी दिन एक साथ खेलते हैं। The boy never sees that blackboard again. Means लड़का उस ब्लैकबोर्ड को दोबारा कभी नहीं देखता। But now every time he goes for a picnic with his family he remembers what happened there and is the first to pick up any litter. Remembers means याद आना। लेकिन अब जब वह हर बार अपने परिवार के साथ पिकनिक मनाने जाता है तो उसे याद आता है कि वहाँ क्या हुआ था और किसी भी कूड़े को उठाने वाला वह पहला व्यक्ति है। He is also sure to remind others that anything they leave lying in the forest is very bad for the forest and the animals. Remind means याद दिलाना। मीन्स वह दूसरों को भी याद दिलाता है कि वे जंगलों में जो कुछ भी छोड़ रहे हैं, वह जंगल और जानवरों के लिए बहुत बुरा है। बच्चों, आपने यह चैप्टर कंप्लीट रीड करना है। स्टूडेंट्स, अब हम करेंगे इस चैप्टर के वर्ड ट्रांसलेशन। डब्ल्यू टी का मीनिंग होता है word translation. First is forest. Forest का अर्थ होता है जंगल। सेकंड is hanging. Hanging का अर्थ होता है लटका हुआ। थर्ड is magically. Magically का अर्थ होता है जादुई रूप से। फोर्थ is happily. Happily का अर्थ होता है खुशी से। फिफ्थ is litter. Litter का अर्थ होता है कूड़ा। Sixth is awful. Awful awful का अर्थ होता है भयानक या डरावना। सेवेंथ is remind. Remind का अर्थ होता है याद दिलाना।
बच्चों, आज आपने सेकंड चैप्टर कंप्लीट रीड करना है और और सेकंड चैप्टर के वर्ड ट्रांसलेशन आपने अपनी नोटबुक में राइट भी करने हैं और यही आज का आपका होमवर्क है। Thank you.